जिस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है कि बीजेपी ने अपने बल्लेबाज विधायक आकाश विजयवर्गीय पर बड़ा एक्शन लेते हुए उन्हें नोटिस जारी किया, यानी कि साफ तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तल्खी के बाद भाजपा संगठन ने आकाश विजयवर्गीय के जो बेटकांड है, यानी कि निगम कर्मी पर जिस तरीके से आकाश विजयवर्गीय ने बल्लेबाजी की थी, उसको लेकर भाजपा ने काफ़ी दिनों के बाद आकाश विजयवर्गीय के के खिलाफ नोटिस जारी किया और उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी किया। तो मैं बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तल्खी दिखाई थी, उसके बाद ये माना जा रहा था कि आकाश विजयवर्गीय की मुश्किलें बढ़ सकती है और अब दिल्ली से ये नोटिस जारी किया है, किया गया है। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से अगर बात की जाए ये इस नोटिस जारी करने के कुछ देर पहले की, तो प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह का भी बड़ा बयान सामने आया था। राकेश सिंह ने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा है कि आकाश विजयवर्गीय के मामले में बीजेपी अपनी कार्य पद्धति के आधार पर फैसला करेगी और फैसला करने के बाद पूरी जानकारी दी जाएगी। तो यानी कि जिस तरीके से ये नोटिस आया गया है, तो कहीं ना कहीं इस नोटिस की जानकारी राकेश सिंह को भी नहीं थी, लिहाजा यही वजह रही कि राकेश सिंह ने यह बयान दिया था कि बीजेपी की जो कार्य पद्धति है उसके आधार पर निर्णय होगा और यह नोटिस दिल्ली से जारी हुआ। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से इस मामले पर एक्शन लिया गया है और नोटिस जारी किया गया है, तो इसके लिए आकाश विजयवर्गीय की जो है मुश्किलें बढ़ सकती है। और इसमें एक और बड़ी बात यह भी है, क्योंकि kailash vijayvargiya बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव है और उन्हें मध्य प्रदेश का शेर भी कहा जाता है, और जिस तरीके से मध्य प्रदेश की सियासत में kailash vijayvargiya का वर्चस्व माना जाता है, तो कहीं ना कहीं उसको लेकर भी प्रदेश बीजेपी संगठन इस पूरे मामले पर कोई बड़ा फैसला नहीं ले पा रहा था, लिहाजा दिल्ली से ये नोटिस जारी किया गया था। चूंकि ये मा-, अगर माना जाए तो ये मामला indore का था और इसे मध्य प्रदेश में ही निपटाया जा सकता था और मध्य प्रदेश के संगठन स्तर पर ही इस मामले को निपटाया जा सकता था। लेकिन जिस तरीके से आकाश विजयवर्गीय का जो वर्चस्व, जिस तरीके से उनकी भारी भरकम राजनीति है, उसको देखते हुए प्रदेश संगठन पर ने इस पर कोई रिस्क नहीं लिया, लिहाजा अमित शाह को दिल्ली से इस पूरे मामले में नोटिस जारी करना पड़ा। तो ये एक बड़ा अपडेट है और इस नोटिस के बाद बीजेपी के विधायक kailash vijayvargiya, जो कि निगम कर्मी पर बल्लेबाजी कर चुके हैं, आकाश विजयवर्गीय, उनको इस पूरे मामले पर जो है कारण बताना पड़ेगा और स्थिति, अपनी स्थिति स्पष्ट करना पड़ेगी।